Hello everyone, I am Akash Sharma, welcomes you in MakWay. Good morning all of you. कैसे हो आप लोग? होपफुली अच्छे होंगे। देखो बच्चों, अपन ने लास्ट वाले लेक्चर के अंदर जो आप लोगों ने मुझसे क्वेश्चन पूछे थे वो देखे थे, जो भी अपने मैथमेटिकल टूल्स के क्वेश्चन थे, है ना। अब अपन करेंगे अपना जो नेक्स्ट चैप्टर है बच्चों, बहुत इंटरेस्टिंग है, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, वो है Vectors. नेक्स्ट जो चैप्टर है वो क्या है? Vectors. ठीक है, अब अपन पहले देखो बच्चों इस पे कुछ बातें करते हैं, फिर उसके बाद अपन आगे बढ़ेंगे। फिलहाल तो आप लोगों को ये समझना ज़रूरी है कि इस चैप्टर की थीम क्या-क्या है, क्या-क्या अपन इसके अंदर पढ़ेंगे, फिर उसके बाद अपन आगे बढ़ते हैं। पहला तो अपन क्या पढ़ेंगे बच्चों कि types of quantities, types of quantities, कितने टाइप की क्वांटिटी होती है वो अपन पढ़ेंगे। फिर क्या लिखेंगे, फिर इसके बाद अपन देखेंगे formation of vector, vector का formation क्या होता है, फिर types of vector, types of vector, ठीक। फिर इसके बाद अपन देखेंगे एडिशन ऑफ Vectors, वेक्टर का एडिशन क्या होता है। फिर उसके बाद सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर, ठीक। फिर उसके बाद आएगा हमारे मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर, जिसके अंदर अपन देखेंगे dot product, dot product and applications, इसकी क्या क्या एप्लीकेशंस हैं, ठीक। और फिर उसके बाद आएगा स्केलर प्रोडक्ट और उसकी एप्लीकेशन। तो ये जो चैप्टर बना हुआ है बच्चों वो ये कंटेंट से मिलके बना हुआ है, ठीक है। क्या क्या कंटेंट है हमारे? पहला तो है types of quantity. Types of quantity के अंदर अपन क्या क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं। टाइप्स ऑफ क्वांटिटी में ये पढ़ेंगे कि पहले तो वेक्टर, <coughs> स्केलर या और भी टाइप की क्वांटिटी क्या क्या होती है और इनकी ज़रूरत क्यों पड़ी है ना। पहले तो ये भी समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, ऐसी क्या ज़रूरत आन पड़ी थी कि हमारा काम बिना वेक्टर से रुक रहा था, ठीक है। फिर अपन देखेंगे formation of वेक्टर, कि formation of वेक्टर क्या क्या होता है। फिर इसके बाद अपन देखेंगे types of vector, addition of vector, है ना। इसी के पहले आएगा अपने एक चीज़, वो आएगी कंपोनेंट ऑफ Vectors. क्या आएगा बच्चों? कंपोनेंट ऑफ वेक्टर। फिर इसके बाद अपन देखेंगे एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। तो ये तो था बच्चों अपना कंटेंट। कंटेंट मतलब ऐसा कह सकते हो कि ये ये चीज़ें अपन पढ़ने वाले हैं। अब मैं आप लोगों को बता दूं, आज अपन पढ़ेंगे types of quantities and formation of vector. क्या पढ़ेंगे? टाइप्स ऑफ क्वांटिटीज और formation of वेक्टर। अब देखो बच्चों, पहले अपन अब एक चीज़ समझते हैं ठीक है, कैसे समझते हैं? जैसे मान लो, समझना बात को, ये कोई बॉक्स है, क्या है? बॉक्स। ठीक, अब आप समझो कि अगर मैं चाहता हूं कि आ, मैं ये चाहता हूं, पहले तो अपन ये समझ रहे हैं why we need direction. Without direction what are the quantities which can not be simplify, और यूँ कह सकते हो कि आप उनको बिना उसके डायरेक्शन के यूज़ नहीं कर सकते, ऐसी क्या ज़रूरत पड़ रही है। देखो मान लो ये एक हॉरिजॉन्टल पे एक ब्लॉक रखा हुआ है, ठीक, आप लोगों से बोला जाए कि आप लोग इसको इधर खिसकाओ, है ना। जैसे ये मान लो एक आ, समझना कि ये एक बेड है, आप ये चाहते हो कि इसको बिल्कुल वॉल के पास ले जाओ, वॉल के पास ले जाने के लिए आपको इधर ले जाना पड़ेगा। अब आपसे बोला, अब आपको ये नहीं पता कि फोर्स किधर लगाना है। जैसे कोई आया, एक एक ने यूँ फोर्स लगाया, क्या काम होगा क्या? नहीं। एक ने यूँ फोर्स लगाया, क्या काम होगा? नहीं। एक ने यूँ फोर्स लगाया, क्या काम होगा? नहीं। एक ने यूँ फोर्स लगाया, क्या काम होगा? नहीं। एक ने यूँ फोर्स लगाया तो थोड़ा बहुत काम हो सकता है, पर एक ने अगर यूँ फोर्स लगाया तो एग्जैक्ट काम होगा। मतलब अगर आप चाहते हो कि आप अपना काम या अपने को किसी भी चीज़ को डिस्प्लेस करना होगा या अपने को ये देखना होगा, अपने को पता है, देखो बच्चों फोर्स एक बहुत यूज़फुल क्वांटिटी है हमारे पूरे फिजिक्स में या पूरे आप यूँ समझ लो ह्यूमन बीइंग के अंदर बिना फोर्स के अपन कोई चीज़ नहीं करते। जैसे मैं कहूँ, आप लोगों ने देखा होगा सबसे पहले मुझे मान लो बैठा था, बैठ के खड़ा हुआ तो आपने क्या करा, ग्राउंड पे फोर्स लगाया। जंप करना था तब भी ग्राउंड पे फोर्स लगाया, है ना। आप लोग लेटे हुए थे, उठ रहे हो तो तो भी ग्राउंड पे फोर्स लगा रहे हो। आप बाहर गए तो आपने देखा होगा गेट खोला तो गेट पे भी आपने फोर्स लगाया। तो बेसिकली फोर्स एक बहुत यूज़फुल क्वांटिटी है। अब अपने को फोर्स को इस्तेमाल करना ही नहीं आया कि किस डायरेक्शन में अप्लाई करें, किस डायरेक्शन में अप्लाई करें। जैसे मान लो तुम्हारी कहीं पे लड़ाई वड़ाई हो गई और लड़ाई हो गई और आप लोग गए पंच मारने उसको, है ना। अब पंच मारना था यूँ वो खुद के ही देखे आगे, है ना। मान लो आपको डायरेक्शन का आइडिया नहीं था और यूँ गए और यूँ खुद के ही दे लिया, तो ऐसे थोड़ी चलेगा, नहीं चलेगा ना। तो वही चीज़ है कि पहले तो डायरेक्शन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, ठीक है ना। अब अपन समझते हैं क्वांटिटी या फिजिकल क्वांटिटीज़ क्या क्या होती है। हर एक वो क्वांटिटी जो हमारे आसपास अवेलेबल है, हर एक वो क्वांटिटी जो हमारे आसपास अवेलेबल है उसे फिजिकल क्वांटिटी बोला जाता है। पहले ये समझ गए बच्चों, हर एक वो क्वांटिटी जो हमारे आसपास अवेलेबल है उसे फिजिकल क्वांटिटी बोला जाता है। फिर क्या डिफरेंस है? अब देखो तीन टाइप की क्वांटिटीज़ होती है। तीन टाइप की क्वांटिटीज़ कैसे? एक होती है स्केलर, एक होती है वेक्टर और एक होती है टेंसर, है ना। पहले तो क्या होता था कि सीबीएसई का ऐसा मानना नहीं था, सीबीएसई तो ये मानती थी कि केवल दो टाइप की क्वांटिटी होती है, पर IIT या एनटीए का ये मानना होता है। अब देखो एनटीए सारी चीज़ करवा रही है तो उनके हिसाब से तीन टाइप की क्वांटिटी होती है।
है ना। तीन टाइप की क्वांटिटी कैसे? पहली टाइप की क्वांटिटी होती है स्केलर, जो आप लोगों ने पढ़ा भी होगा। स्केलर क्या होता है? हर एक वो क्वांटिटी स्केलर होगी जिसके पास केवल मैग्नीट्यूड हो, डायरेक्शन की कोई रिक्वायरमेंट नहीं हो या उसके पास कोई डायरेक्शन नहीं हो। जैसे मैं आप लोगों को बताऊं, मान लो मुझे डिस्टेंस, मतलब मैं चले जा रहा हूँ, तो हर एक चीज़ अगर मूव हो रही है तो वो क्या है? डिस्टेंस है। पर अगर वो शॉर्टेस्ट पाथ में मूव हो रही है तो वो उसका क्या है? डिस्प्लेसमेंट। समझने की बात ये है, जैसे मैं आपसे कहूँ मैं यूँ घूमे जाता हूँ, वीडियो के दौरान मैं ऐसे यूँ घूमता रहता हूँ, तो ये मेरी क्या है? ये मेरी डिस्टेंस है बच्चों। पर अगर मैं बिल्कुल स्ट्रेट यूँ सीधा जा रहा हूँ इसी जगह पे, तो इसी जगह पे जा रहा हूँ, तो ये मेरा शॉर्टेस्ट पाथ है, और शॉर्टेस्ट पाथ है तो इसका मतलब वो मेरा क्या हो गया? डिस्प्लेसमेंट। तो जहाँ पे <coughs> स्केलर का मतलब क्या हुआ? The quantity which only has magnitude does not have any direction and no need of direction, they are called as scalar. और स्केलर के एग्जाम्पल कौन कौन से होते हैं? सबसे पहला डिस्टेंस मैंने आप लोगों को बताया, दूसरा मास हो गया, तीसरा आ, हमारा स्पीड हो गया, फोर्थ टाइम हो गया। आप कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कहाँ टाइम थोड़ी ना होता है, हमने तो सुना है अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइम होता है, है ना। बच्चों टाइम का अलग अलग होना हम लाइट के आने से डिसाइड करते हैं, हम इससे डिसाइड नहीं करते हैं। जैसे मैं आप लोगों से कहूँ, मान लो ये अर्थ है, ऐसे यूँ समझना कि ये अर्थ का एक पार्ट है, ठीक। अभी ऐसे यूँ घूम रहा है, ये घूम रहा होगा तो ये लाइट तो यहीं पे है ना, सन तो फिक्स है, अर्थ घूम रही है, तो अर्थ के घूमने की वजह से क्या हो रहा है, एक नेक्स्ट अलग अलग पार्ट सामने आता जा रहा है। तो हम टाइम का अरेंजमेंट कुछ इस ढंग से करते हैं, जो जो पार्ट लाइट के सामने आता जाता है वो काउंट होता जाता है, है ना। इसलिए अपन ये देखते हैं कि सबको इक्वल, तभी तो आपने देखा होगा ना कुछ का टाइम आगे चलता है, कुछ का अलग चलता है। तो ये किसकी वजह से आया? अर्थ के रोटेशन की वजह से। किसकी वजह से आया? अर्थ की रोटेशन की वजह से। फिर अगली क्वांटिटी वर्क हो गया, एनर्जी हो गया, kinetic energy, potential energy, all type of energy जो होगी वो इसी के अंदर आएगी। तो स्केलर का मतलब हमारे को समझ में आ गया। स्केलर क्या होती है? एक ऐसी क्वांटिटी जिसके पास केवल मैग्नीट्यूड हो, कोई डायरेक्शन नहीं हो, उसे क्या बोला जाता है? स्केलर। ठीक है, अब आते हैं अगली वाली क्वांटिटी पे, अपना क्या है? Vectors. क्या है बच्चों? वेक्टर। वेक्टर के अंदर क्या है? ऐसी क्वांटिटी जिसके पास डायरेक्शन भी हो और मैग्नीट्यूड भी हो। क्या हो? ऐसी क्वांटिटी जिसके पास डायरेक्शन भी हो और मैग्नीट्यूड भी हो। अब ऐसी कौन कौन सी क्वांटिटीज होती है बच्चों? तो ऐसी क्वांटिटी को जानने के लिए तो देखो बच्चों, वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है? एक ऐसी क्वांटिटी जिसके पास डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों हो। जैसे मैंने आप लोगों को बताया ना कि अभी मैंने फोर्स लगा के बताया, फोर्स को बिना डायरेक्शन के लगाना कोई मतलब नहीं है। मतलब आपको मैंने एक चीज़ बताया, मारने गए थे उसको खुद के मार के आगे, तो उसका सेंस थोड़ी ना बनेगा। तो वही हो गया कि हर एक वो क्वांटिटी जो डायरेक्शन पे डिपेंड करती है और जिसके पास मैग्नीट्यूड भी होता है, उसे अपन क्या बोलते हैं बच्चों? तो वो हमारी क्वांटिटी हो जाती है वेक्टर।
अब नई तीसरी, ये तो आप लोगों ने पहले पढ़ा होगा, पर अब नई क्वांटिटी निकल के आती है, वो आती है टेंसर। तो कुछ बच्चों के मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि टेंसर क्वांटिटी क्या होती है सर। तो देखो बच्चों, टेंसर को डिफाइन करने के लिए कुछ इस रीज़न ये था, एक्चुअल में आपने देखा होगा कुछ क्वांटिटीज़ के पास डायरेक्शन भी होती है, मैग्नीट्यूड भी होता है, पर अलग-अलग डायरेक्शन पे अलग-अलग मैग्नीट्यूड होता है, और वो क्वांटिटी जो वेक्टर एडिशन को फॉलो नहीं करती है, वो क्वांटिटी जो वेक्टर एडिशन को फॉलो नहीं करती है, उसे अपन क्या बोलते हैं, टेंसर क्वांटिटी। ठीक है, रीज़न उसके पीछे क्या है, जैसे मैं आप लोगों को बताऊं, इलेक्ट्रिक करंट है, इलेक्ट्रिक करंट है तो मान लो सर्किट अगर आपने बनाया एक इधर की तरफ दो एम्पियर, इधर तीन एम्पियर, इधर चार एम्पियर, पर आपने देखा होगा अपन ऐसे ही करते हैं दो तीन चार, टोटल कितना हो गया, तो ये नाइन हो गया, तो नाइन ही अपन मानते हैं, है ना। पर आपको देखा जाए तो वेक्टर के पास यही समझ लो कि उसके पास डायरेक्शन भी है, मैग्नीट्यूड भी है, पर वो वेक्टर एडिशन को फॉलो नहीं कर रही है। तो ऐसी क्वांटिटीज़ जिसके पास अलग-अलग डायरेक्शन में अलग-अलग मैग्नीट्यूड हो, the quantities which has different magnitude in different direction, that quantities is called, is called as tensor quantity. ठीक है, टेंसर के एग्जाम्पल कौन से हैं, इलेक्ट्रिक करंट। इलेक्ट्रिक करंट किस टाइप की हो गई, टेंसर। एक होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, उसका भी वेरिएशन क्या होता है, अलग-अलग डायरेक्शन में अलग-अलग होता है। ठीक है, चलो अपन पहले तो ये देखते हैं, फिर उसके बाद अपन कुछ चीज़ें देखेंगे। तो पहले स्टार्ट करते हैं अपन अपने कुछ पॉइंट्स है। पहली अपन ने क्या चीज़ देखी बच्चों, फिजिकल क्वांटिटीज, फिजिकल क्वांटिटीज। ठीक है, तो फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है, any quantity, any quantity that can be, that can be measured और ऑब्जर्व्ड। हर एक वो क्वांटिटी जिसको मेजर किया जा सके, मेजर का मतलब मैग्नीट्यूड से, या फिर ऑब्जर्व किया जा सके, है ना, उसे क्या कहते हैं, is called as, is called as physical, physical quantity. ठीक है, अब क्या होता है, there are three types of quantity, there are three types of quantity. क्या क्या होती है बच्चों, तीन टाइप की क्वांटिटी कौन कौन सी होती है। तो पहले अपन बात करते हैं फर्स्ट स्केलर क्वांटिटी। क्या हो गई, स्केलर क्वांटिटी। तो पहले सभी बच्चे अपने हिसाब से बताएंगे क्या होगी स्केलर क्वांटिटी। हमारे हिसाब से सर स्केलर क्वांटिटी वो क्वांटिटी होती है, हर एक वो क्वांटिटी जिसके पास मैग्नीट्यूड हो, हर एक वो क्वांटिटी जिसके पास मैग्नीट्यूड हो, डायरेक्शन की कोई ज़रूरत नहीं हो, तो उसे क्या बोला जाता है, स्केलर क्वांटिटी। ठीक है बच्चों, क्या बोला जाएगा, स्केलर।
ठीक है, तो अपन अब इसमें डेफिनेशन लिख लेते हैं। डेफिनेशन हमारी क्या हो गई, a quantity, a quantity which has, which has only magnitude, which has only magnitude does not, does not have any direction, does not have any direction is called as scalar quantity. क्या होती है? स्केलर क्वांटिटी। ठीक है, अब स्केलर या आप ऐसे कह सकते हो जिसको डायरेक्शन की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, है ना। जैसे एग्जाम्पल की फॉर्म में अगर अपन देखें तो एग्जाम्पल क्या हो गया, सबसे पहला हमारा हो गया सर डिस्टेंस, डिस्टेंस। दूसरा क्या हो गया मास, मास का भी कोई डायरेक्शन नहीं होती है। तीसरा ये हो गया स्पीड, है ना। फोर्थ क्या हो गया टाइम, ठीक है। फिर क्या हो गया वर्क, और कौन सी हो गई एनर्जी, एनर्जी में all type, all type of energy, ठीक है। फिर उसके बाद हमारा क्या हो गया पावर, तो पावर भी क्या होती है स्केलर, और मान लो और भी होती होगी एक्सेट्रा अपन लगा देते हैं, ठीक है। अब देखो स्टार पॉइंट अपन ने क्या चीज़ देखी कि सबसे पहले हमने बीच में भी बात करी थी कि टाइम का क्या सिग्निफिकेंस है। तो अगर अपने से पूछा जाए तो, अ, why time is different, why time is different at different places, different places, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग टाइम क्यों होता है, since, since it is scalar. अगर ये स्केलर है उसके बावजूद भी ये अलग-अलग टाइम क्यों होता है, तो रीज़न क्या बताओगे, आ, different time, different time is due to rotation, rotation of earth, earth के रोटेशन की वजह से होता है। And time is measured, time is measured by, uh, sunlight, sunlight approaching to earth. Earth पे जो सनलाइट पहुंच रही है उसके हिसाब से यहाँ पे मेज़र किया जाता है, ठीक है ना बच्चों। तो अपन ने देखा कि यहाँ पे स्केलर क्वांटिटी क्या-क्या होती है। स्केलर क्वांटिटी का मतलब अभी हमने देखा कि सर स्केलर क्वांटिटी वो होती है जिसके पास केवल मैग्नीट्यूड हो, कोई डायरेक्शन नहीं हो। और ऐसी क्वांटिटी कौन-कौन सी हो गई, डिस्टेंस, मास, स्पीड, टाइम, वर्क, एनर्जी, पावर, ऐसे बहुत सारी क्वांटिटीज़ होती है बच्चों, इसमें ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। पर टाइम को क्या बोला अपन ने कि टाइम अलग-अलग जगह पे अलग-अलग क्यों होता है, कारण क्या बताया? टाइम का अलग-अलग होना अलग-अलग, अ, रोटेशन, अ, अर्थ के रोटेशन की वजह से होता है। और अपन हमेशा टाइम को कैसे मेज़र करते हैं? सनलाइट के पहुँचने में, ठीक। चलो अब अपन अगला पार्ट आते हैं। ये तो अपन ने एक पार्ट देखा कि पहला क्या है, दूसरा टाइप क्या है बच्चों? Vectors. क्या है? वेक्टर, ठीक है। तो वेक्टर क्या होती है? A quantity, a quantity which has both magnitude, both magnitude and direction, both magnitude and direction, that quantity is called as, that quantity is called as vector. यानी उस क्वांटिटी को क्या बोला जाता है बच्चों? वेक्टर क्वांटिटी, है ना। पहली चीज तो क्या है, वेक्टर उसे ही बोला जाएगा जिसके पास मैग्नीट्यूड भी हो, डायरेक्शन भी हो, उस क्वांटिटी को अपन बोलते हैं वेक्टर, ठीक है। मतलब बिना, यूँ कह सकते हो without, without direction no significance, no significance, बिना डायरेक्शन पे इसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। अब अपन एग्जाम्पल पे देखते हैं तो एग्जाम्पल कौन-कौन से हो गया। सबसे पहला डिस्प्लेसमेंट, मैंने आपको बताया ना, हम चलते हैं तो क्या है? डिस्टेंस, पर अगर हम शॉर्टेस्ट लाइन पे चलते हैं तो क्या है? डिस्प्लेसमेंट। फिर क्या हो गया? वेलोसिटी, वेलोसिटी, थर्ड एक्सेलरेशन, ठीक है। फोर्थ क्या हो गया हमारा? फोर्स, ठीक है। फिर फिफ्थ क्या हो गया हमारा? एक्सेलरेशन हो गया, फोर्स हो गया, अम, मोमेंटम हो गया, फिर एंगुलर मोमेंटम हो गया, एंगुलर मोमेंटम, ठीक। फिर हो गया टॉर्क। यानी वेक्टर तो बहुत सारी क्वांटिटी होती है बच्चों, इसमें सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो अपन ने देखा हर एक वो क्वांटिटी वेक्टर क्वांटिटी कहलाएगी जिसके पास मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों, ठीक है। अब अपन आते हैं थर्ड क्वांटिटी पे। थर्ड को अभी देखो मैंने एक वर्ड यूज़ किया है टॉर्क, अपन आगे जाके देखेंगे टॉर्क का मतलब, टॉर्क की ज़रूरत क्यों पड़ी है ना। अब आती है अपने थर्ड क्वांटिटी टेंसर। कौन सी क्वांटिटी? Tensor quantity. टेंसर का क्या होता है? एक, अ, quantity, a quantity which has different magnitude, different magnitude in different direction, in different direction, अलग अलग डायरेक्शन में अलग अलग मैग्नीट्यूड हो, that quantity, that quantity is called as, that quantity is called as tensor quantity, that quantity is called as tensor quantity. ठीक है, अब इसके एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल के फॉर्म में है हमारे इलेक्ट्रिक करंट। अब इलेक्ट्रिक करंट का मतलब आप ऐसे समझ लो कि इसको अलग-अलग डायरेक्शन में अलग-अलग मैग्नीट्यूड होने का भी कारण क्या है, या आपसे पूछा जाए कि वाई इलेक्ट्रिक करंट, क्वेश्चन की फॉर्म में अगर अपने से पूछे why electric current, electric current is tensor, why electric current is tensor not vector. Vector क्यों नहीं है, तो रीज़न क्या है, जैसे मैं आपसे कहूँ बच्चों ये ब्रांच हो गई, यहाँ से पाँच एम्पियर आ रही है, यहाँ एक चली गई, यहाँ दो चली गई, तो यहाँ दो चली गई, आई ना। तो अपन क्या लिखते हैं कि पाँच जो थी वो तीन में डिवाइड हो गई, एक दो तीन, जबकि आपने देखा all three currents, all three currents have magnitude, magnitude and direction, direction भी है, but they are not following, they are not following vector addition law. Vector addition law जो अपने आगे आएगा कि वेक्टर को डायरेक्ट ऐड नहीं किया जा सकता, वेक्टर एडिशन लॉ। तो आप ऐसे कह सकते हो कि इलेक्ट्रिक करंट को टेंसर क्वांटिटी में इसलिए कंसीडर किया जाता है because this quantity does not obey vector addition law. ये वेक्टर एडिशन लॉ को फॉलो नहीं करती, इसलिए अपन ने इसको क्या लिखा है, टेंसर के अंदर रखा है। क्यों इसको वेक्टर के अंदर नहीं रखा है, उसका कारण केवल यही है। ठीक है, तो अपन ने आज देखो शुरुआत में तो यही चीज़ देखी, पहले तो ये समझा कि कितने टाइप की क्वांटिटी होती है, अब उसके बाद अपन ने देखा कि, अ, वेक्टर की ज़रूरत क्यों पड़ी, और फिर उसके बाद अपन ने इनको नोट किया। ठीक, अब अपन देखते हैं बच्चों की जो वेक्टर है उसको कैसे फॉर्म किया जाता है, है ना, formation of vector. तो नेक्स्ट हेडिंग हमारी जो है वो है formation of vector. Next heading formation of vector.
Formation of vector, ठीक है। Formation ऑफ वेक्टर में समझना ध्यान से। मान लो बच्चों कि ये हमारे तीन एक्सिस हो चुके हैं, कौन कौन से? ये हो गया एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस। क्या हो गया बच्चों? ये तो हो गया एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और तीसरा जेड एक्सिस। अब एक चीज ध्यान में रखनी है, क्या? X axis is denoted, X axis is denoted by, किससे डिनोट करते हैं? तो डिनोट करते हैं सर आई कैप से। देखो ये आई और उसके ऊपर कैप बनानी है, ठीक है। वाई एक्सिस, तो Y axis is denoted by, तो वाई एक्सिस कैसे डिनोट करेंगे? तो वो आता है बच्चों जे कैप से, ठीक। और थर्ड क्या है? जेड एक्सिस, तो Z axis is denoted by, वो किससे डिनोट करेंगे? तो आएगा हमारा के कैप से। पहले तो ये तीनों चीज़ें समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है बच्चों। क्या समझना ज़्यादा ज़रूरी है कि तीन एक्सिस होते हैं हमारे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में, कौन सा? आई कैप, जे कैप और के कैप। वेक्टर की डेफिनेशन में अगर अपने से पूछा जाए मैथ्स की डेफिनेशन में कितने होते हैं, तो एक्स वाई जेड। पर एक्स को हम किससे डिनोट करेंगे? आई कैप से। वाई को किससे डिनोट करेंगे? जे कैप से। और अगर जेड को डिनोट करना होगा तो किससे डिनोट करेंगे? के कैप से, ठीक है। तो अब देखो मान लो बच्चों ये हमारा एक पॉइंट है, कौन सा? ए, और ये हमारा हो गया बी, ठीक है। और मुझे मान लो कि अपने से बोला जाए कि let a point has coordinate, coordinate कौन कौन से हैं? X one, Y one, Z one, X one, Y one, Z one. B point, B point के कोऑर्डिनेट क्या है? X two, Y two, Z two. कितना हो गया? X two, Y two, Z two. तो अगर अपने से बोला जाए कि अगर ये, तो इसका सिग्निफिकेंस क्या है, अब वो समझो कि मैंने एरो बनाया, देखो बच्चों, तो एरो का मतलब क्या है? इसे तो बोलते हैं बच्चों टेल। क्या बोलते हैं? टेल। और ये होता है हेड, है ना। एक चीज ध्यान में रखना, हेड कहाँ होता है ये आप समझ लो फाइनल पॉइंट। हमेशा हेड कहाँ पे होगा? फाइनल पॉइंट पे। टेल कहाँ पे होगा? इनिशियल पॉइंट पे, इनिशियल पॉइंट। तो एक चीज समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि एरो या वेक्टर को एरो से क्यों डिनोट किया जाता है, उसका कारण ही यही होता है। जो टेल होता है ना वो तो होता है हमारा इनिशियल पॉइंट, और जो हेड होता है वो फाइनल पॉइंट। मतलब अगर अपने से पूछा जाए कि मैं ए बी वेक्टर बना रहा हूँ, क्या बना रहा हूँ? ए बी वेक्टर, तो आप ऐसे समझो starting from A, starting from A ending at B, ending at B. समझे कि अगर मैं ए बी वेक्टर बना रहा हूं, क्या बना रहा हूं, ए बी वेक्टर, तो ए बी वेक्टर के अंदर मुझे ये ध्यान में रखना है कि हम ए से स्टार्ट हो रहे हैं और कहाँ की तरफ जा रहे हैं बच्चों, बी की तरफ। ए से स्टार्ट होके किधर की तरफ जा रहे हैं, बी की तरफ, है ना। अगर मेरे से बोल देते कि ये बी ए वेक्टर बताओ, तो वेक्टर को हमेशा ऊपर एरो से बनाते हैं। अब देखो बी ए का मतलब देखो टेल किधर आ रहा है, बी पे, हेड किधर आ रहा है, ए पे। तो अपन क्या लिखेंगे, starting from B, starting from B ending at A, ending at A. तो ये हो गया हमारा B A vector. A B vector का मतलब ए से स्टार्ट होके किधर की तरफ जा रहे हैं, बी की तरफ। ठीक, चलो अब मुझे बताओ, मान लो इसके आपने बोले हैं X one Y one Z one और इसके क्या बोले हैं X two Y two Z two, है ना। तो अब देखो formation of vector कैसे होता है बच्चों, formation of vector, vector का formation क्या होता है, तो ऐसे होता है, final coordinate, coordinate minus initial coordinate, final coordinate minus initial coordinate, और यहां क्या लिख दोगे, विद डायरेक्शन, विद डायरेक्शन। ठीक है, आपको कुछ नहीं करना, फाइनल कोऑर्डिनेट में से किसको माइनस कर देना है, इनिशियल कोऑर्डिनेट को। चलो जैसे मैं आपसे कहूं कि हमारे को बनाना है ए बी वेक्टर, क्या बनाना है, ए बी वेक्टर। तो ए बी वेक्टर का मतलब क्या है, starting from A ending at B. हमारे को क्या करना है, ए से स्टार्ट होना है और कहाँ पे जाना है, बी पे। तो जब अपन बी पे जा रहे हैं तो हमारे फाइनल कोऑर्डिनेट किसके होंगे, बी के, और इनिशियल कोऑर्डिनेट कितने हुए, ए के। तो देखो X two minus X one, final coordinate minus initial coordinate, और डायरेक्शन कौन सी है, तो डायरेक्शन में हमने देखा एक्स एक्सिस को किससे डिनोट करते हैं, <coughs> तो ये आई केप हो गया। ठीक है, फिर plus Y two minus Y one, ये क्या हो गया, जे केप। क्या हो गया बच्चों, जे केप, है ना। फिर थर्ड, ये जे है ना, और थर्ड क्या हो जाएगा, Z two minus Z one, Z two minus Z one, और ये क्या हो गया, के केप। यानी अगर मुझे ए बी वेक्टर बनाना है तो ए बी वेक्टर में क्या करा मैंने, final coordinate minus initial coordinate किया और उनकी डायरेक्शन के उनके साथ मल्टीप्लाई करते गए। ठीक है, एक होता है बच्चों magnitude, magnitude of vector, magnitude of vector, या यूं कह सकते हो इसे कहते हैं length of vector, length of vector, और इसे डिनोट किया जाता है मोड से। किससे डिनोट करते हैं अपन, mod, denoted by मोड किससे डिनोट किया जाएगा? मोड से, ठीक है। तो मोड ए बी का मतलब क्या हो गया? तो मोड ए बी का मतलब होता है बच्चों इनके बीच की डिस्टेंस या लेंथ, वेक्टर की लेंथ कितनी होगी। यानी आपसे ये समझ लो कि अगर मैं आपसे कहूँ कि ये वेक्टर छोटा है और ये वेक्टर बड़ा है, है ना, आपसे पूछा जाए कि विच हैज़ मैग्नीट्यूड लार्जर, ये ए वेक्टर है या बी वेक्टर है, और आपसे पूछा जाए A is greater than B और B is greater than A, तो कैसे डिसाइड करोगे? तो हमने देखा बी की लेंथ ज़्यादा है, ए की लेंथ कम है, तो लेंथ को किससे डिसाइड किया जाता है? वेक्टर से। तो आंसर हमारा क्या हुआ? ये वाला, क्योंकि बी की लंबाई हमारे को ज़्यादा दिख रही है, ए की लंबाई कम दिख रही है, तो हमेशा जो लंबाई होगी उसको किससे दिखाया जाएगा? मोड से। मोड मतलब क्या हो गया? दोनों वर्टिकल लाइन। और इसको कैसे निकालते हैं? निकालने का तरीका ऐसे निकाल, ऐसे ध्यान में रखना, under root of x coordinate का स्क्वायर प्लस वाई कोऑर्डिनेट का स्क्वायर प्लस जेड कोऑर्डिनेट का स्क्वायर, समझे? अब एक्स कोऑर्डिनेट हमारे वेक्टर का कितना है? X two minus x one, तो ये आ गया x two minus x one का स्क्वायर। अगला कोऑर्डिनेट हमारा कितना है? तो वो है y two minus y one का स्क्वायर। अगला कोऑर्डिनेट कितना है? Z two minus z one का स्क्वायर। यानी अगर मुझे ए बी वेक्टर निकालना है, क्या करना है बच्चों? ए बी वेक्टर निकालना है, तो ये ध्यान में रखना, ए बी वेक्टर को कैसे निकालते हैं? X two minus x one i cap plus y two minus y one j cap plus z two minus z one k cap. अब देखो मैं वापस से एक बार रिवाइज करा देता हूँ, फिर अपन एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझेंगे, है ना। <coughs> सबसे पहले तो formation ऑफ वेक्टर के लिए हमने ये चीज़ देखी कि तीन कोऑर्डिनेट्स हो गए हमारे, एक्स, वाई और जेड। हमें ये पता है कि एक्स कोऑर्डिनेट को हम डिनोट करेंगे आई कैप से, वाई कोऑर्डिनेट को डिनोट करेंगे जे कैप से और जेड कोऑर्डिनेट को डिनोट करेंगे के कैप से, है ना। ए पॉइंट तो हो गया हमारा x one y one z one वाला, और बी पॉइंट जो हो गया बच्चों हमारा वो एक्स टू वाई टू और जेड टू वाला, ठीक है। अब हमारा काम क्या है, वेक्टर का मतलब हो गया, पहले तो ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आप कहाँ से स्टार्ट कर रहे हो, कहाँ पे जा रहे हो। तो हमने देखा कि हम ए बी वेक्टर बना रहे हैं। ए बी वेक्टर का मतलब क्या हुआ बच्चों कि आप ए से स्टार्ट कर रहे हो और कहाँ पे जा रहे हो, बी पे। यानी ए बी वेक्टर में जब फाइनल वेक्टर या एरो जिधर की तरफ बनेगा वो तो बी पे। यहाँ पे हमने दो चीज़ देखी कि एक तो होता है टेल और एक होता है हेड। टेल का मतलब इनिशियल पॉइंट या स्टार्टिंग पॉइंट जिसे कह सकते हो, और हेड का मतलब फाइनल पॉइंट या डेस्टिनेशन पॉइंट, जहाँ आपका डेस्टिनेशन होगा, जहाँ पे आपको जाना है, वो हमारा एरो पॉइंट हो चुका है, हेड पॉइंट हो चुका है। तो ए बी वेक्टर में हमने देखा ए तो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है, बी हमारा एंडिंग पॉइंट है। अगर मुझे कभी B A point, B A vector बनाना होता तो बी स्टार्टिंग पॉइंट होता और ए जो होता वो एंडिंग पॉइंट होता, ठीक है बच्चों। अब हमने देखा कि ये एरो से तो हमारे को पता लग जाएगा, यानी कभी भी मुझे वेक्टर क्वांटिटी को बताना है तो उस क्वांटिटी के ऊपर अगर आप एरो बताते हो, उस क्वांटिटी के ऊपर क्या करते हो, एरो बताते हो, तो उस क्वांटिटी के ऊपर एरो बताने का मतलब वो हो चुकी है एक वेक्टर क्वांटिटी। ठीक है, अब आता है बच्चों अपने पास formation ऑफ वेक्टर, कि कैसे हमारे को एक वेक्टर का formation करना है। जैसे मुझे ए बी वेक्टर बनाना है तो उस ए बी वेक्टर को मैं कैसे बनाऊंगा। तो बनाने का तरीका क्या है बच्चों, मैंने एक सीधा सा तरीका आप लोगों को बताया। क्या करो, फाइनल कोऑर्डिनेट में से इनिशियल कोऑर्डिनेट, फाइनल कोऑर्डिनेट में से इनिशियल कोऑर्डिनेट को माइनस कर दो और विद क्या करो, डायरेक्शन। समझ में आया? फाइनल कोऑर्डिनेट में से किसको माइनस कर दो, इनिशियल कोऑर्डिनेट को। जैसे मैंने ए बी वेक्टर बनाया तो फाइनल पॉइंट हमारा है बी और स्टार्टिंग वाला पॉइंट कौन सा है, ए। तो मैंने क्या करा, सबसे पहले x two minus x one लिखा। क्या लिखा बच्चों, x two minus x one. X two minus x one का मतलब क्या हुआ कि हम ए से स्टार्ट कर रहे हैं और बी पे जा रहे हैं, तो बी हमारा फाइनल कोऑर्डिनेट है, एक्स वन वाला हमारा इनिशियल कोऑर्डिनेट है, तो x two minus x one direction कौन सी हो गई, तो वो आई केप की हो गई, इसलिए मैंने लिखा x two minus x one i cap. ठीक है, अब उसके बाद देखो अगला लिखा मैंने y two minus y one, क्योंकि ये वाई डायरेक्शन के हैं तो यहाँ इसके साथ क्या लिखा, जे केप। फिर क्या लिखा बच्चों, z two minus z one is equal to k cap, यानी x two minus x one i cap plus y two minus y one j cap plus z two minus z one k cap. अब आती है बात बच्चों मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर पे। मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर या कह दो length of vector, magnitude of vector that is length of vector. तो इसको क्या लिख सकते हैं, इसको अपन डिनोट करते हैं मोड से। किससे डिनोट करते हैं बच्चों, मोड। मतलब वेक्टर के अगर आजू बाजू आपने दो वर्टिकल लाइन खींच दी तो यही आपका क्या हो चुका है, मोड। और इसे कैसे निकाला जाता है, जो भी आपने वेक्टर बनाया उसका एक्स कोऑर्डिनेट, या यूं कह सकते हो आई केप के कॉफिशिएंट का स्क्वायर प्लस जे केप के कॉफिशिएंट का स्क्वायर प्लस के केप के कॉफिशिएंट का स्क्वायर, या ऐसे कह दो एक्स कोऑर्डिनेट के कॉफी एक्स कोऑर्डिनेट का स्क्वायर प्लस वाई कोऑर्डिनेट का स्क्वायर प्लस जेड कोऑर्डिनेट का स्क्वायर। यानी क्या आया, under root of x two minus x one का square plus y two minus y one का square plus z two minus z one का स्क्वायर। ठीक है, अब अपन क्वेश्चन देखते हैं ना। मान लो ए कोऑर्डिनेट है one comma minus one comma two और बी कोऑर्डिनेट है हमारे two comma three comma minus four. समझे बच्चों क्या है, A coordinate one comma minus one comma two और बी कितना है two comma three comma minus four. आपसे बोला जाए form A B vector and calculate लेंथ। क्या बोला जाए, लेंथ निकालो या मैग्नीट्यूड निकालो। तो कैसे निकालोगे? मैंने देखा ए बी वेक्टर बनाना है, अब मैं ज़्यादा दिमाग नहीं लगाऊंगा, जैसे सर ने बोला वैसे करेंगे। ए बी वेक्टर मतलब starting from A ending at B, तो बी पे एंड हो रहे हैं, तो बी पे एंड हो रहे हैं मतलब दो, तीन और चार, माइनस चार, ये हमारे फाइनल कोऑर्डिनेट है। अब formation ऑफ वेक्टर क्या कहता है, final coordinate minus initial coordinate with direction. तो देखो फाइनल कोऑर्डिनेट दो माइनस इनिशियल कोऑर्डिनेट एक, और यहाँ क्या आएगा आई केप, ठीक है, प्लस तीन माइनस माइनस एक, और ये क्या आया J cap, plus minus four minus two K cap, समझे? देखो टू माइनस वन, क्योंकि यहाँ वही था इसलिए आई केप, थ्री माइनस और यहाँ कोऑर्डिनेट माइनस वन है तो यहाँ माइनस वन। अब अपने को पता है माइनस माइनस क्या हो जाएंगे बच्चों, प्लस वन हो जाएंगे। तो यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ आया I cap plus four J cap, और ये आ गया प्लस और माइनस, देखो ये माइनस सिक्स बनेगा तो माइनस सिक्स के केप। क्या निकल गया है बच्चों, माइनस सिक्स के केप, ठीक है। अब मुझसे पूछा जाए कि ए बी वेक्टर का मोड यानी लेंथ जो हमारे से पूछा है, तो अगर लेंथ निकालना है तो क्या करें, कुछ मत करो। लेंथ निकालना है तो कुछ मतलब सोल्व तो करना है, है ना, कुछ मत करने का मतलब यूं नहीं कि बैठ गया अच्छा सर ही निकाल लेंगे। देखो कैसे करना है, आई केप के कोफिशिएंट का स्क्वायर, आई केप का कोफिशिएंट वन प्लस जे केप के कोफिशिएंट का स्क्वायर तो ये फोर का स्क्वायर प्लस माइनस छः का स्क्वायर। अब अपने को दिख रहा है कि यहाँ कोफिशिएंट प्लस में हो या फिर माइनस में, अपने को कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि अपने को पता है स्क्वायर होते हैं तो सारी क्वांटिटी प्लस हो जाएगी। फाइनली कितना आ गया बच्चों, अंडर रूट ऑफ ये बताओ one sixteen seventeen, seventeen plus thirty six, seventeen plus thirty six कितना हो गया, रूट ऑफ फिफ्टी थ्री। तो हमारी जो लेंथ निकल के आई वो अंडर रूट ऑफ फिफ्टी थ्री निकल के आए। एक और क्वेश्चन देखते हैं। मान लो हमारे से बोल दिया जाए सर कि ए पॉइंट है two comma three comma four और बी पॉइंट हो गया minus one comma minus one comma minus two, क्या हो गया two comma three comma four और ये हो गया हमारा minus one comma minus one comma minus two, और हमारे से बोल दिया बताओ बी ए वेक्टर क्या होगा एंड बी ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या होगा। क्या बोला बच्चों कि बी ए वेक्टर क्या होगा, तो बी ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या होगा। अब क्या करें, सबसे पहले तो हमने ये देखा कि सर बी ए वेक्टर निकालने का मतलब है starting from B ending at A. तो बी ए वेक्टर निकालना इतना टफ बात नहीं है। क्या करें, कुछ नहीं, minus one minus two i cap plus minus one minus three j cap plus minus two minus four k cap, है ना। जैसे मैंने बताया final coordinate minus initial coordinate. अब देखो क्या गलती हो गई हमारे से, ये वाली चीज़ जो थी वो ज़्यादातर बच्चों की प्रैक्टिस में यही रहती है कि ये हमारा फाइनल दे रखा है, ये हमारा इनिशियल दे रखा है। इस चीज़ को हमेशा फॉलो मत कर देना बच्चों। गलती क्या है, स्टार्ट बी से करना है, एंड कहाँ पे करना है, ए पे। तो इसका मतलब बाद में जो कोऑर्डिनेट दे रखे हैं इसका मतलब वही हमारा फाइनल नहीं है, जो वेक्टर आपको बनाना है वो हमारा फाइनल है। यानी बी ए वेक्टर जो बनेगा वो क्या होगा, ए फाइनल है और ये इनिशियल है, तो क्या लिखोगे, दो माइनस माइनस एक आई केप, समझे, प्लस यहाँ क्या आएगा, तीन माइनस माइनस एक जे केप, क्या आएगा, थ्री माइनस माइनस एक जे केप, और यहाँ क्या आया, four minus minus two k cap, ठीक है। तो ये कितना आया बच्चों, three i cap plus four j cap plus six k cap. कितना आया B A vector, three i cap plus four j cap plus six k cap. तो बी ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना आया, तो बी ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड आया अंडर रूट ऑफ थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर, तो ये आया under root of nine plus sixteen plus thirty six. तो देखो थर्टी सिक्स प्लस सिक्सटीन तो हो गया फिफ्टी टू, और ये आया अंडर रूट ऑफ सिक्सटी वन। तो देखो बच्चों आज के लेक्चर में अपन ने देखा कि Vectors क्या होते हैं, Vectors की ज़रूरत क्या होती है, टाइप ऑफ क्वांटिटीज़ क्या होती है और वेक्टर को कैसे फॉर्म किया जाता है, ठीक है। अब इसके आगे वाले लेक्चर्स में अपन देखेंगे कि टाइप्स ऑफ वेक्टर क्या-क्या होते हैं और कैसे हमारे को कंपोनेंट करने होंगे किसी भी एक वेक्टर के, ठीक है, वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक। चलो थैंक यू।